एक ऐसा दल जिसके एक परिवार की चार-चार पीडिया जिसने देश पर राज किया वो आज दूसरों के कंदों पर सवार होकर देश हिस से जुड़े हर काम का विरोध करवाकर अपने स्वार्थ को सिद्ध करना चाहता है एक किसान की आजादी का विरोध कर रहे हैं जिन सामानों की उपकरोनों की किसान पूजा करता है उन्हें आग लगा कर ये लोग अब किसानों को अपमानित कर रहे हैं इनकी काली कमाई का एक और जरिया समाप्त हो गया है इसलिए इने परेशानी है साथिओं ये लोग न किसान के साथ है न नवजवान के साथ और नहीं देश के वीर जवान के साथ है बरसों तक इन लोगों ने देश की सेनाओं को ससकत करने के लिए कुछ नहीं किया बायू सेना कहती रहिए कि हमें आधुनिक लड़ा को विमान चाहिए लेकिन लोग बायू सेना की बात कभी नहीं सुनी उसको नजर अंदात करते रहे जब हमारी सरकार ने सीधे फ्रांस सरकार से रफाइल लड़ा को विमान का समझोता कर लिया तो इनको फिर दिक्कत होने लगी भारतिय वायुसेना के पास रफाइल विमान आए भारतिय वायुसेना की ताकत वड़े इसका भी विरूत करते रहे पिछले महने ही आयोध्या में भव्य राम मंदिर के निर्मान के लिए भूमी पुजन किया गया है यह लोग पहले सुप्रम कोट में राम मंदिर का विरोध कर रहे थे फिर भूमी पुजन का विरोध करने लग गए हर बदलती हुई तारिक के साथ विरोध के लिए विरोध क होते जा रहे हैं इसकी छट पटांच है बेचे नहीं है हताशा है निराशा है